नमस्कार, राम राम, जय गौ माता। मित्रों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। और मित्रों, मेरे पीछे बैकग्राउंड में आप देख रहे हैं, और कहूँ तो Rajasthan, हरियाणा या Bharat के काफ़ी क्षेत्रों में आप देखेंगे जैसे ये रास्ता है और दोनों साइड में खेत है। और खेत में आजकल तो खैर काफ़ी जगह फेंसिंग जो तारबंदी है वो कर दी गई है, लेकिन फिर भी बाड़े हैं ना, जो मेड़बंदी होती है, मेड़ के ऊपर जो कांटे डाल के बाड़ बना दी जाती है, वो काफ़ी तादाद में अभी भी जो बाड़ है। तो ये बाड़े हैं ना, ये किसान के लिए किस प्रकार से ये फ़ायदेमंद है, सिर्फ खेत की रक्षा ही नहीं करती है। हमारे पूर्वजों ने जो सोच समझ के काफ़ी चीज़ें कहूँ तो काफ़ी जो सिस्टम्स बनाए हैं, उसका जो लॉजिक पीछे क्या है, और आज हम कैसे जो आ, मतलब कहूँ तो हिपोक्रेट्स कैसे दोगले हो चुके हैं। कहने को तो हम आ, गायों के गौ माता कहते हैं, जीवों की रक्षा करते हैं, लेकिन किस प्रकार से हम उनके पीछे हाथ धोकर पड़े हैं और उनकी आने वाली जो गाय ही नहीं, गाय के अलावा भी जो किसानों के जो मित्र जो पशु पक्षी या जो भी कीड़े मकोड़े हैं, उनकी आने वाली नस्लों को मिटाने के लिए हम किस कदर पर जा सकते हैं, उसका एक उदाहरण मैं आपको बताता हूँ। जो आजकल हमारे आ, हमारे ही नहीं, हर जगह मैंने देखा है कि लोगों की प्रवृत्ति बदल रही है। पता नहीं क्यों लोग इतने लालची हो रहे हैं। मित्रों, ये जो बाड़ है ना, खैर यहाँ तो जैसे तारबंदी की हुई है, लेकिन ये जो बाड़ है अगर देखेंगे आप तो इसमें जैसे कांटे वगैरह है, और इस साइड में जैसे तारबंदी है लेकिन फिर भी कांटे लोग डालते हैं, क्योंकि कहीं न कहीं ये है कि भाई तारबंदी से भी काम चलने वाला होता नहीं है। तो मतलब परंपरागत रूप से देखा जाए तो खेत की जो बाड़ बनाई जाती है मेड़ बना के, उसका क्या फ़ायदा है? फ़ायदा तो पहला तो ये है कि हमारी खेत की रक्षा होती है, जो जानवर वगैरह घूमते हैं उसे फसलों को वो आ, मतलब नुकसान नहीं पहुंचा सकते। और दूसरी बात ये होती है कि इस ये बाड़ है ना, खेत का अगर हम देखेंगे अगर सौ परसेंट माने हिस्सा तो उसका पाँच परसेंट भी नहीं है, पाँच परसेंट मान लेते, पाँच परसेंट जो चारों तरफ होती है, पाँच परसेंट हिस्सा है। तो ये पाँच परसेंट हिस्सा है, पूरे जो नाइन्टी फाइव पीछे बचता है, ये अगर ये पाँच परसेंट नहीं हो तो नाइन्टी फाइव में भी आपकी फसल नहीं होगी और किसान कुछ नहीं कर पाएगा। ये है जो बाड़ है, ये हज़ारों जीवों का घर है। मतलब ये सिर्फ बाड़ ही नहीं, खेत की रक्षा ही नहीं करती, बल्कि जैसे इसमें अगर कहूँ तो जैसे चूहे है, तो अगर ज़्यादा मात्रा में हो तो खैर वो फसल को नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन फिर भी किसान के लिए कहीं ना कहीं उपयोगी है अगर कुछ हो तो, क्योंकि ये एक जीवन चक्र होता है, जैसे आ, हमारी लोकल भाषा में कहते हैं जीव जीव के लागू रहे, तो मतलब ये है कि प्रकृति का एक चक्कर है कि एक जीव दूसरे जीव पे डिपेंड होता है और उस चक्कर को कहीं ना कहीं उस सर्कल को पूरा करता है। अगर ये सर्कल कहीं बीच में टूट जाएगा तो प्रकृति का नुकसान होगा। तो इसमें जैसे सांप है, बिच्छू है, गो है, और उसके अलावा अगर मैं पक्षियों की बात करूं तो जो बाड़ के ऊपर जो छोटे पेड़ या पौधे लगते हैं उनके ऊपर देखें तो पक्षी है, हमारे इधर तीतर है, अगर ये जैसे गिलहरियाँ है, मोर है, तो ये काफ़ी हज़ारों जो है ये उनका घर है जीवों का। और खैर कीड़े मकोड़े तो खैर वो इसमें बिल बना के रहते ही है। और उसके अलावा भी ना मालूम बहुत से जीव है छोटे छोटे जो वो रहते हैं, कीट पतंगे हैं। तो मित्रों आजकल क्या है कि ये प्रवृत्ति है जो लालच की प्रवृत्ति है वो हमारे में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। कहने को तो हम जैसे गायों के लिए दान पुण्य करते हैं और बहुत सारे जो दान पुण्य है जीवों को बचाने के लिए करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हम जाने अनजाने और कहूँ तो जानबूझ की मानो आप। आ, हुआ यूँ कि मैं आ, अभी परसों की बात है, मैं जा रहा था तो मैंने देखा कि जो आ, एक खेत का जो मालिक है, जो खेत में जो मूंग बो रखे थे, उसने मूंग पे क्या है कि मित्रों यहाँ ज़्यादातर क्या है जो खरपतवार नाशक जो कीटनाशक दवाई होती है वो छिड़क छिड़काव करते हैं, तो कीटनाशक और खरपतवार नाशक का। और उसी खरपतवार नाशक दवाई का ये यहाँ पे इन बाड़ों पे भी आजकल छिड़काव करने लग गए। इससे उनके वो दलील ये देते हैं कि भाई ये जैसे इनके ऊपर जो बेल वगैरह चौमासे में यानी कि बारिश के मौसम में जैसे बेल वगैरह जो चलती है और जो पौधे उगाते हैं, उसकी वजह से क्या है कि जो बकरियों वाले निकलने वाले हैं तो बकरियां इस बाड़ के ऊपर पाँव दे के और वो खाती है, या कोई जानवर जो सूना गोदन है, गाय है, तो वो हमारी बिगाड़ करती है, मतलब हमारी बाड़ को वो कमज़ोर करती है। और अगर देखा जाए तो मित्रों जैसे ये राह चलते हुए अगर कुछ जानवर अगर खा भी ले तो उतना कोई विशेष फ़र्क नहीं पड़ता, जितना नुकसान हम कर रहे हैं उसके तुलना में तो ये बिल्कुल कुछ भी नहीं है। क्यों कि आप जैसे खरपतवार नाशक जो वीड किलर्स का छिड़काव करते हो उसकी वजह से सिर्फ ये जो प्लांट है यही ख़त्म नहीं हो रहे, बल्कि जो हज़ारों जीवों का जो घर है वो आप उनकी जैसे उन जीवों के आ, कुछ पक्षियों ने अंडे दे रखे होते हैं और जो जीव है ज़मीन के अंदर जो बिलों में रहने वाले हैं उनके बच्चे होते, हम उनको कहीं ना कहीं ख़त्म कर रहे हैं, उनको नष्ट कर रहे हैं, उनकी आने वाली पीढ़ी को, उनकी नस्लों को हम ख़त्म करने पे तुले हुए। और इन हज़ारों जीवों का कत्ल करके फिर हम कहते हैं कि हम गाय को बचा रहे हैं, हम दान पुण्य करते हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है, वीडियो के माध्यम से मेरा संदेश ये है कि भाइयों आप थोड़ा बहुत समझो, अगर आप इतने भी भोले नहीं हो कि आप समझ नहीं पाओ। और दलील ये देते हैं, मेरे एक <laughs> मैंने देखा था रोड की साइड में मैं जा रहा था, तो मैंने बाइक रोक के उनको बताया कि भाई आप ये कर तो रहे हो, और इधर क्या है कि हमारे ये जैसे बारिश के मौसम में जो यहाँ इन मेड़ों के ऊपर जो कंटोला की बेलें हैं ना, हमारे जो जैसे मारवाड़ी भाषा में कहते हैं कंकेड़ा, जो सब्जी कंटोला की बनती है जिसको अंग्रेजी में स्पाइनी गॉर्ड कहते हैं, तो वो अभी बारिश के समय में भी वो इनकी बेलें यहाँ पे ये जो बाड़े हैं वो ढक जाती है इन बेलों से। और जब ये बेलें आती है तो जैसे कई लोग राह चलते हुए भी वो कंटोला है वो तोड़ते हैं सब्जी के लिए। तो अब उसका भी लोग कई बार क्या है कि ये उदाहरण देते हैं कि भाई लोग ये आ, हमारी बाड़ों से जो कंकेड़ा है, जो कंटोला है वो तोड़ते हैं, और उस वजह से क्या है कि हमारी बाड़ है वो धीरे धीरे कमज़ोर होती है। <laughs> अरे भाई, सिर्फ कंटोला तोड़ने से कोई बाड़ नष्ट होती है क्या, कमज़ोर होती है क्या, मतलब क्या दलील दे रहे हैं। और उसके अलावा जैसे मैंने उनको, काफ़ी बुज़ुर्ग थे, मैंने उनको कहा कि ये मतलब ठीक नहीं, अगर आप वैसे दिख रहे हो कि अच्छे भले घर के लग रहे हो और आप हज़ारों जीवों का ये नष्ट कर रहे हो। और आजकल क्या है कि गाँवों में ये प्रवृत्ति पाई जाती है कि जो, क्योंकि यहाँ रोज़गार की भी काफ़ी कमी है, उस वजह से क्या है, कई जैसे ट्रैक्टर वाले भी होते हैं ना, आजकल वो मशीनें लेके पेस्टिसाइड की टंकियों का छिड़काव करने में उनको लगता है कि एक टंकी के जैसे 600-700 रुपये मिल जाते हैं छिड़काव के, तो हम अच्छी कमाई कर रहे। अरे भाई, प्रकृति को आप कागज़ के टुकड़ों में नहीं तोल सकते, आप नोटों में नहीं तोल सकते। आप नोट तो कमा लोगे, लेकिन फिर आखिर कैंसर को आ, बढ़ा रहे हो, आप बीमारियों को बढ़ा रहे हो, उसका 100 गुना पैसा हो सकता आने वाले समय में आपकी, आपको या आपकी नस्लों को भुगतान करना पड़ेगा। आप देख सकते सामने जो इसके ऊपर जो बेलें हैं, ये बेलें हैं, तो ये कंटोला की बेल है सामने, और भी दूसरी बेलें हैं साथ में। तो क्या है कि अगर कोई तोड़ भी ले तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता मेरे हिसाब से, लेकिन हम हज़ारों जीवों को नष्ट करके प्रकृति का जो चक्र तोड़ रहे हैं, तो कहीं न कहीं वो खेती के लिए ही नहीं घातक है, वो गौ माता के लिए भी घातक है। और प्लस वो आप देखेंगे कि फिर आखिर में जो हमें अपने आप को आ, मानते हैं कि भाई हम स्वयंभू सर्वशक्तिमान शक्तिशाली जो मानव है, फिर वो हमारा ही अधिकार है सबके ऊपर। तो हम आखिर में हम भी आ, कहें तो मतलब बहुत बुरी गत होने वाली है। और आजकल नई नई जो ऐसी बीमारियां आ रही जिनका कोई इलाज भी नहीं हो रहा है, तो आप उसे समझ सकते हैं। तो ये छोटे छोटे जो स्टेप्स हैं ना अपना अपनी ज़िंदगी में आ, ले रहे हैं कहीं ना कहीं, तो मुझे लगता है कि इसके ऊपर ध्यान देने की आवश्यकता है। और इसको जो भी वीडियो देख रहे हैं इसको थोड़ा सोचें। अगर जैसे आपके लगता है कि भाई बाड़ कहीं कमज़ोर है तो बाड़ मजबूत करे, नहीं तो तारबंदी ठीक है। आजकल लोग क्या है कि थोड़े भाई बाड़ कहीं बार नहीं कर पाते, उतने लेबर वर्क का अभाव है तो करने वाले भी बहुत कम लोग बचे, तो तारबंदी करवा ले। लेकिन कम से कम आप 95% खेत पे अगर छिड़काव करते हैं और 5% ये बचता है उसी पे आप जहर छिड़क रहे हैं, तो आप समझो कहीं न कहीं इसको आपका भुगतान आने वाले समय में आपको करना ही पड़ेगा। तो मित्रों, इसके बारे में आपके क्या विचार है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। और जो नए व्यूअर्स है प्लीज़ चैनल को सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद। जय गौ माता। राम राम मित्रों।